परिचय। सौम्या, क्या तुम्हें पता है कि आज के तूफ़ान से हमारे इलाके के कई पेड़ उखड़ गए हैं?
हाँ विनीत, वो देखो, एक बहुत बड़ा पेड़ बीच में से टूट गया है।
अरे हाँ, यह दीवार पर गिरा हुआ आधा टूटा पेड़ का हिस्सा एक सुंदर त्रिभुज बना रहा है।
बहुत अच्छे विनीत। क्या तुम इन दिनों स्कूल में ज्यामिति पढ़ रहे हो?
हाँ सौम्या, आजकल हम त्रिभुजों की रचना करना सीख रहे हैं। इस पाठ में आप त्रिभुज की रचना करना सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। दी गई रेखा के समानांतर एक रेखा खींचना। एक त्रिभुज की रचना करना जिसकी तीनों भुजाएँ ज्ञात हों। एक त्रिभुज की रचना करना जिसकी दो भुजाएँ तथा उनके बीच का कोण ज्ञात हो। एक त्रिभुज की रचना करना जिसके दो कोण तथा उनके बीच की भुजा ज्ञात हो। एक समकोण त्रिभुज की रचना करना जिसकी एक भुजा तथा कर्ण ज्ञात हो। समानांतर रेखाओं की रचना। एक अनुप्रस्थ काट की दो रेखाएँ परस्पर समानांतर कही जा सकती हैं, यदि संगत या वैकल्पिक आंतरिक कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर हो। इस आकृति में यदि कोण तीन कोण दो के बराबर है अथवा कोण एक कोण दो के बराबर है, तब रेखा M को रेखा N के समानांतर कहा जाएगा। हम समानांतर रेखाओं की रचना करने के लिए रूलर और प्रकार का उपयोग करते हैं। तो आइए समानांतर रेखाओं की रचना करना सीखें। चरण एक एक लंबी रेखा M खींचिए तथा इस पर एक बिंदु X अंकित कीजिए। चरण दो, इसके ऊपर कुछ दूरी पर एक बिंदु Y अंकित कीजिए तथा इसे बिंदु X से मिलाइए। चरण तीन, X को केंद्र मानकर तथा कोई भी त्रिज्या लेकर रेखा M को बिंदु Z पर तथा XY को V पर काटता हुआ एक चाप खींचिए। चरण चार, Y को केंद्र मानकर तथा वही त्रिज्या लेकर XY को बिंदु U पर काटता हुआ एक चाप PQ खींचिए।
चरण पाँच, प्रकार की सहायता से VZ को मापिए। चरण छह, यू को केंद्र मानकर तथा मापी गई त्रिज्या लेकर चाप PQ को S पर काटता हुआ एक चाप खींचिए। चरण सात, S और Y को मिलाइए तथा रेखा N बनाने के लिए इसे आगे बढ़ाइए। चरण आठ, एकांतर अंतः कोणों एस वाई एक्स तथा वाई एक्स जेड को मापिए। आप देखेंगे कि कोण एस वाई एक्स बराबर है कोण वाई एक्स जेड के। अतः रेखा N समानांतर है रेखा M के। त्रिभुजों की रचना। एक त्रिभुज एक दो आयामी समतल आकृति होती है, जो तीन भुजाओं और तीन कोणों से मिलकर बनती है। हम त्रिभुजों की रचना कर सकते हैं यदि हमें निम्नलिखित ज्ञात हो। तीन भुजाएँ यानी साइड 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 या एस एस एस। दो भुजाएँ तथा उनके बीच का कोण यानी साइड एंगल साइड या एस ए एस। दो कोण तथा उनके बीच की भुजा यानी एंगल साइड एंगल या ए एस ए। समकोण कर्ण तथा एक भुजा यानी राइट एंगल हाइपोटेनस साइड या आर एच एस। आइए हम सभी चार प्रकार के त्रिभुजों की रचना करना सीखते हैं। एस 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 कसौटी। आइए हम एक त्रिभुज खींचते हैं, जिसकी तीनों भुजाएँ रूलर और प्रकार की सहायता से चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर तथा छह सेंटीमीटर मापी गई हैं। चरण एक एक पाँच सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड खींचिए। चरण दो, P को केंद्र मानकर तथा एक चार सेंटीमीटर की त्रिज्या लेकर एक चाप खींचिए। चरण तीन, Q को केंद्र मानकर तथा एक छह सेंटीमीटर की त्रिज्या लेकर पिछले चाप को बिंदु R पर काटते हुए एक अन्य चाप खींचिए।
चरण चार। बिंदु आर और पी को मिलाइए। बिंदु आर और क्यू को मिलाइए। चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर भुजाओं वाला एक त्रिभुज तैयार हो जाता है। एस ए एस कसौटी। आइए अब हम एक त्रिभुज खींचते हैं, जिसकी दो भुजाएँ चार सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर लंबी हैं तथा अंतर्गत कोण 30 डिग्री का है। चरण एक, पाँच सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचिए। चरण दो, क्यू को कोण का केंद्र मानकर 30 डिग्री मापिए तथा बिंदु एस अंकित कीजिए। चरण तीन, बिंदु क्यू और एस को मिलाते हुए एक अर्धरेखा एस क्यू खींचिए। चरण चार, क्यू को केंद्र मानते हुए तथा चार सेंटीमीटर की त्रिज्या लेकर अर्धरेखा क्यूएस को बिंदु आर पर काटते हुए एक चाप खींचिए। चरण पाँच, पी तथा आर को मिलाइए। चार सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर की दो भुजाओं एवं 30 डिग्री के एक अंतर्गत कोण वाला एक त्रिभुज PQR तैयार हो जाता है। ASA कसौटी। आइए अब हम एक त्रिभुज की रचना करते हैं, जिसके दो कोणों की माप 40 डिग्री तथा 80 डिग्री है एवं उनके बीच की भुजा की माप 5 सेंटीमीटर है। चरण एक, पाँच सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचिए। चरण दो, केंद्र के रूप में बिंदु Q को लेकर 40 डिग्री का कोण मापिए तथा बिंदु S अंकित कीजिए। चरण तीन, बिंदु Q तथा S को मिलाते हुए किरण SQ खींचिए। चरण चार, केंद्र के रूप में बिंदु P को लेकर 80 डिग्री का कोण मापिए तथा बिंदु T अंकित कीजिए। चरण पाँच, बिंदुओं T तथा P को मिलाते हुए अर्धरेखा TP खींचिए। चरण छह, किरणों एस, क्यू तथा TP के प्रतिच्छेदन बिंदु को आर से अंकित कीजिए।
40 डिग्री तथा 80 डिग्री के दो कोणों तथा उनके बीच की 5 सेंटीमीटर की भुजा वाला एक त्रिभुज PQR तैयार हो जाता है। आर एच एस कसौटी। आइए अब हम एक त्रिभुज की रचना करते हैं, जिसके कोण की माप 90 डिग्री है तथा आधार और कर्ण क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर हैं। चरण एक एक रेखा एल खींचिए। 8 सेंटीमीटर लंबा एक रेखा खंड ए बी खींचिए। चरण दो ए बी के बिंदु ए पर एक लंब ए जी खींचिए। चरण तीन, बी को केंद्र मानते हुए तथा 10 सेंटीमीटर की त्रिज्या लेकर ए जी को बिंदु सी पर काटते हुए एक चाप खींचिए। चरण चार, बिंदु सी से बिंदु बी को मिलाइए। क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर आधार तथा कर्ण वाला समकोण त्रिभुज तैयार हो जाता है। आत्ममूल्यांकन। विवरणों के साथ त्रिभुज की रचना करने के लिए उनकी कसौटी का मिलान कीजिए। सारांश। आइए हमने जो कुछ भी सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक दी गई रेखा के समानांतर एक रेखा की रचना कीजिए। एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी तीनों भुजाएँ ज्ञात हों। एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी दो भुजाएँ तथा उनके बीच का कोण ज्ञात हो। एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसके दो कोण तथा उनके बीच की भुजा ज्ञात हो। एक समकोण त्रिभुज की रचना कीजिए जिसका एक पाद और एक कर्ण ज्ञात हो।